अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV चैनल पर आप सभी को मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। तो आप सबको पता है rabbit ke bacche जब 12 से 15 दिन का हो जाता है तब वो थोड़ा-थोड़ा खाना पीना शुरू करता है। लेकिन बहुत सारे लोग जानते भी नहीं है कि इन छोटे-छोटे बच्चों को क्या-क्या खिलाना चाहिए और क्या-क्या नहीं खिलाना चाहिए। तो इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है 15 से 30 दिन के बच्चे को क्या-क्या खिलाना चाहिए और साथ में हम ये भी कवर करेंगे कि क्या-क्या नहीं खिलाना चाहिए। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों welcome back to our channel. तो 15 से 30 दिन के बच्चे को क्या-क्या खिलाना चाहिए उस लिस्ट के सबसे पहला आता है माँ का दूध। माँ का दूध बच्चे के लिए बहुत ही ज़रूरी है। बच्चे की ग्रोथ होने में मदर मिल्क गुरुत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाती है। इस बातों को यहाँ पर लाने का एक ही मकसद है, वो है अगर बच्चे को ठीक से माँ का दूध नहीं मिलता है या माँ का दूध नहीं होता है तो बच्चे को आप कुछ भी खिलाइए, बच्चे का जो ग्रोथ है वो नहीं होता है, आगे जाके बच्चे की डेथ भी हो सकता है, क्योंकि मदर मिल्क में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो आप सवाल आता है कि बच्चे को दिन में कितने बार दूध पिलाए और कितने दिन तक पिलाए। तो rabbit ke bacche को दिन में 2 बार दूध पिलाना है, मॉर्निंग एंड इवनिंग, और कम से कम आपको 6 हफ्ते तक दूध पिलाना होगा। लेकिन अगर आप 8 हफ्ते तक दूध पिलाएंगे तो बेटर रहेगा। दोस्तों दूसरा जो चीज़ है वो है फ्रेश है और फ्रेश ग्रास। माँ की दूध के अलावा बच्चे को ग्रास है खिलाइए। तो यहाँ पर और भी एक सवाल पैदा होता है, वो है rabbit को कितनी क्वांटिटी में ग्रास खिलाना चाहिए। तो चाहे वो बच्चे हो या बड़े rabbit हो, ग्रास और है आप अनलिमिटेड खिलाइए, इसका कोई क्वांटिटी नहीं है। जितना मन चाहे उतना ही आप अपने rabbit को खिलाइए। जैसे कि तिमोथी ग्रास है, मेडाउ ग्रास है, दुबा ग्रास है, अल्फा अल्फा, ओट है, और भी बहुत सारे ग्रास ऐसा है जो आप अपने rabbit को खिला सकते हैं। लेकिन जो अल्फा अल्फा और, अ, तिमोथी है, है वो rabbit के लिए ज़्यादा अच्छे होते हैं, वो rabbit का ग्रोथ भी ठीक रखता है। दोस्तों मेरा यहाँ सिर्फ, अ, मेडाउ ग्रास और धुआ ग्रास मिलता है, वो ही मैं, अ, rabbit को देता हूँ। नेक्स्ट है वाटर। दोस्तों बहुत सारे लोग हमें पूछते हैं कि rabbit पानी पीता है, तो उन लोगों को मैं बोलना चाहता हूँ, हाँ rabbit पानी पीता है, और बहुत ज़्यादा ही पीता है, चाहे वो बच्चे हो या एडल्ट rabbit हो। तो हम यहाँ पर बात करेंगे बच्चे के बारे में। तो rabbit ke bacche जब तीन हफ्ते की हो जाता है तब से rabbit पानी पीना शुरू करता है, लेकिन सभी बच्चों या बड़े खरगोश पानी पिएगा ऐसा भी नहीं है। तो आप अपने rabbit ke bacche को पानी जरूर पिलाइए। नेक्स्ट है पैलेट्स। पैलेट्स भी rabbit के लिए और rabbit ke bacche के लिए बहुत ही ज़रूरी है। जब rabbit ke bacche पच्चीस दिन हो जाता है तब से आप पैलेट खिलाना शुरू कर सकते हैं। उससे पहले अगर आप खिलाएंगे तो बच्चे का लीवर चौक भी होने का चांसेस रहता है। दोस्तों पैलेट्स में सभी प्रकार की पौष्टिक आहार रहता है, मतलब न्यूट्रिशनल जो रिक्वायरमेंट्स है वो पैलेट्स में मिलता है। पॉसिबल है तो rabbit और rabbit ke bacche को पैलेट्स आप ज़रूर खिलाइए। नेक्स्ट जो फूड्स है वो है वेजिटेबल्स, फ्रूट्स एंड ट्रीट्स। एक महीने की नीचे की बच्चे को वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और ट्रीट्स बहुत ही लिटिल अमाउंट में देना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा वेजेस, फ्रूट्स, ट्रीट्स देंगे तो हेल्थ इशू आ सकता है, खास करके लूज मोशन जो है वो हो सकता है। दोस्तों एक महीने की बच्चे की जो डाइजेस्टिंग सिस्टम है वो एक्चुअली नाजुक होता है, इसलिए लिटिल अमाउंट में वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ट्रीट्स और साथ में पैलेट्स भी बच्चे को खिलाइए। ज़्यादा मत खिलाइए, उल्टा नुकसान ही हो सकता है। दोस्तों आप बात करते हैं rabbit ke bacche को क्या क्या नहीं खिलाना चाहिए। जो चीज़ बड़े rabbit के लिए सेफ नहीं है, मतलब हार्मफुल है, वही फूड्स बच्चे के लिए भी हार्मफुल है, जैसे कि cooking foods, cooking vegetables, chocolates, bread, cake, alcohol, biscuits, nuts, oily foods, मसालेदार जो फूड्स है वो भी, जंक फूड्स, रोटी, चावल, ये सब आप अपनी rabbit ke bacche को नहीं दे सकते हैं। दोस्तों और भी बहुत सारे वेजिटेबल्स है, फ्रूट्स है, ट्रीट्स है जो आप अपने rabbit को और rabbit ke bacche को नहीं दे सकते हैं। अगर आप वो नहीं जानते हैं तो आई बटन पर मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा, वहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। और वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पर भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। और आप अपने rabbit को और rabbit ke bacche को खतरे से बचा सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं कोई दूसरे वीडियो के साथ। खुश रहे, मस्त रहे, हमारे चैनल से जुड़े रहे। खुदा हाफिज।